Hello students, I hope you all are good. So आज मैं आपके लिए एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ इंग्लिश की क्लास फोर्थ की। आज हम एक पोएम करने वाले हैं जिसका नेम आप I know आप सबने पढ़ लिया होगा टाइटल देख के, One Look, जिसका नेम क्या है? One Look. ये पोएम किसने लिखी है? एशली ने लिखी है, One Look. अब ये जो पोएम का नाम है One Look, इसको देख, सो पढ़ते ही सुनते ही आपके माइंड में क्या आता है? One Look, एक किसी एक चीज को देखना, एक न, एक बार देखना, One Look को देखना, then मतलब थोड़ा सा आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताओ कि आपको क्या लगता है इस लेसन के नाम पढ़ के, आ, कि आपको पोएम में आगे क्या समझने वाला है। या तो ऐसा कुछ होगा कि कोई चीज हमने देखी है, One Look ही बहुत इंपॉर्टेंट था, एक बार देखी कोई चीज बहुत इंपॉर्टेंट होगी, या तो इसलिए लेसन का नाम लिखा गया कि वो एक बार देखना ही कुछ स्पेशल होगा, that's why इस पोएम का नाम One Look है। बट ऐसा क्या देखा जो इस पोएम का नाम हमने One Look लिखा, ये भी हमें नहीं पता ना कि क्यों रखा होगा One Look. तो वो सब के आंसर्स हमें पोएम कंप्लीट करने के बाद पता चलेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम वार्म अप देख लेते हैं। Divide your class into four groups. आपको क्या करना है, अपनी क्लास को चार ग्रुप में डिवाइड करना है and participate in an outdoor and an indoor sport, और उनको पार्टिसिपेट करवाना है आउटडोर और इंडोर गेम्स में जो स्पोर्ट्स होते हैं। अगर आप चेस खेल रहे हो तो each team can choose one member from their group, तो हर टीम अपने ग्रुप में से एक मेंबर चूज कर सकती है। What difference did you find between the two games? आपको क्या डिफरेंस दिखता है दो गेम्स के बीच में? इंडोर आउटडोर डिफरेंस होता है ना। You can think along this line, physical and mental strength needed, area and equipment required to play, duration of training, suitable weather condition etcetera. तो जब हम गेम कोई भी खेलते हैं, फर्स्ट जैसे चेस खेल रहे हैं, फिजिकल मेंटल स्ट्रेंथ की नीड होती है और गेम के लिए जगह चाहिए होती है खेलने के लिए ना, ट्रेनिंग चाहिए होती है, तभी हम उस गेम को अच्छे से प्रॉपरली प्ले कर पाएँगे। वेदर कंडीशन अच्छी होनी चाहिए अगर हम आउटडोर गेम पे आउटडोर गेम प्ले कर रहे हैं, है ना। तो काफ़ी सारी चीज़ें नोटिस की जाती है जब भी हम सारी चीज़ें माइंड में रख के उसके अकॉर्डिंग ही गेम को तैयार किया जाता है। ऐसे नहीं कि हमें क्रिकेट खेलना है बट बाहर आ रही है बारिश तो अब हम कैसे खेलेंगे। तो क्रिकेट खेलने के लिए कई सारी चीज़ें ज़रूरी है। एक तो प्लेयर्स होने चाहिए, बाहर का वेदर सही होना चाहिए। सेकेंड थिंग, जहाँ आप खेल रहे हो वो थोड़ा एरिया खुला होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप गली में खेल रहे हो, बॉल इधर उधर गए, कि ऐसा नहीं कि किसी को हार्म पहुंचे। पार्क, जैसे पार्क में खेल लिया, ऐसी जगह पे आपको खेलना है। Which game did you like more and why? Remember there are no correct और इनकरेक्ट आंसर। अब आप बताओ आपको कौन सा गेम पसंद है खेलना, एंड, uh, ये बताओ क्यों पसंद है इतना? अपने अपने चॉइस बताओ। चलो आप मुझे बताओ कि आपको कौन सा गेम खेलना पसंद है, क्यों पसंद है, रीजन। सबके अलग अलग रीजन होंगे, सबकी चॉइसेस अलग होगी कि यहाँ पे किसी को जज नहीं करा जाएगा कि आपने सही है, आपका गेम, आपने जो रीजन दिया वो सही है नहीं है, कुछ नहीं कहा जाएगा। आप सब अपना अपना रीजन दिए, क्योंकि हम एक दूसरे से कनेक्ट होने का हमारा क्या, हम सिर्फ कमेंट सेक्शन के थ्रू ही कनेक्ट हो सकते हैं। तो आप जो भी कमेंट करोगे मैं उसका रिप्लाई आपको 24 आवर के अंदर अंदर प्रोवाइड कराऊँगी। जो भी आपका क्वेश्चन होगा या जो भी आपका आपने आंसर दिया होगा उस पर मैं ज़रूर लाइक कुछ भी आपको ज़रूर दूँगी कमेंट। सो ज़रूर करिएगा, या एक तरह से आपका वर्क है तो ये आप करेंगे। नाउ अब हम पोएम स्टार्ट करते हैं। अब जैसे ही हम जब नीचे जाते हैं तो हम क्या देखते हैं, लेसन में तो एक गर्ल है जो कि बॉल के साथ खेल रही है। I think ये फुटबॉल खेल रही है, पीछे आपको दिखना है ना नेट, फुटबॉल खेला जा रहा है। अब फुटबॉल का कोई गेम है जिसका देखते हुए One Look रखा गया है लेसन का नेम। चलो आगे पढ़ते हैं क्या रीजन है। As I stand on that muddy grass field, the roar of the cheering crowds is all I seem to hear. No specific voices, it's all just a blur. The only person I really notice is the yelling of my coach. तो ये गर्ल है, ये गर्ल बोल रही है कि जब मैं मडी ग्रास, कीचड़ वाली ग्रास फील्ड में खड़ी थी तो सब चीयर कर रहे थे। जैसे कि गर्ल करिए, पीछे आपको दिख रहा है ना, पीछे लोग हो गए जो उन्हें चीयर कर रहे थे, क्राउड। तो वो बताना चाह रही है कि मुझे किसी की भी वॉइस क्लियर नहीं सुनाई दे रही थी, आवाज आ रही थी बट ब्लर आ रही थी, कोई स्पेसिफिक वॉइस नहीं आ रही थी, ब्लर क्लियर सुनाई नहीं दे रहा था कि कोई क्या कह रहा है, कौन सा पर्सन कह रहा है, कुछ नहीं। जो चीज उसे सुनाई दे रही थी, उसने नोटिस करी थी, वो थे उसके कोच, जो उसे बहुत शाउटिंगली एक्साइटेडली शाउट कर रहे थे, हाँ तुम कर सकते हो, इस तरह से वो भी उसे चीयर कर रहे थे। तो सिर्फ गर्ल ने किसकी आवाज नोटिस करी? अपने कोच की। As I go to challenge the ball, I think I want my coach to be proud of me. The ball is at my feet. I have to be quick. I dribble up the side of the field, cut in and cross one touch from another player and goal. I know my coach is proud of me from just one look. तो बोला जब गर्ल क्या बता रही है, जब वो बॉल को मारने जा रही थी, चैलेंज कर रही थी, जैसा कि आपको पिक्चर में शो हो रहा है, तो वो सोच रही थी माइंड में कि मेरे कोच प्राउड करेंगे मेरे पे, मेरे पैरों में बॉल है, मुझे उसे जल्दी जल्दी भागना है। तो वो भागते भागते धीरे धीरे पैरों से मारते मारते बचते बचाते गोल करती है। क्या करती है? गोल। अनदर प्लेयर से बचती है एंड then गोल करती है।
तो वो कहती है मुझे पता है मेरे कोच मुझ पे प्राउड करेंगे फ्रॉम जस्ट वन लुक, क्योंकि ये जो जस्ट वन लुक था ना, जब उसने गोल करा, वो लुक उनके लिए बहुत प्राउडिंग मोमेंट था। किसके लिए? उनके कोच के लिए, गर्ल के। यहाँ पे गर्ल का नेम हमें नहीं बताया, एशली जिन्होंने ये पोएम लिखी है, तो वही ये बता रही है ये पोएम अपनी कहानी एक पोएम के through. Walking to the car, ball in hand, covered all in mud, I receive compliments on a great game. I say thanks, but all that matters after the game winning goal is that one look from my coach. वो कहती है मैं हाथ में बॉल थी, मड जो कि कीचड़ में थी, कीचड़ में सनी हुई थी बॉल, एंड मैंने कॉम्प्लीमेंट रिसीव करे गेम के बाद, जैसे कि जीत गई थी वो उस गोल के बाद जो उसने विनिंग गोल मारा था, उसके बाद उस कोच के लिए एक वही लुक इम्पोर्टेंट था। तो वो सबको थैंक्स कहती है, ऑल जो भी मैटर होता है उन सबको थैंक्स कहती है। और जो विनिंग गोल था उसके बाद वो दिखती है कि जो वन लुक था फ्रॉम माय कोच, वो वन लुक अपने कोच को बता रही है कि कैसा वन लुक था। वन लुक क्या था? जब उसने विनिंग गोल मारा था, लास्ट गोल जिससे उनकी टीम जीती थी। ये थी आपकी छोटी सी पोएम, आई होप आपको समझ आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और उससे भी पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। So thank you for watching my video.